दोस्तों, आपने baingan ki sabji और भरता तो बहुत बार खाया होगा। क्या कभी आपने Amritsari बैंगन स्पेशल खाया है? एक बार आप खाकर जरूर देखिए, आप चटकारे लेकर खाएंगे और दो की जगह आप चार रोटी खाकर हटेंगे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके लिए वही Amritsari बैंगन स्पेशल लेकर आई हूँ, उसी स्वाद के अनुसार। तो चलिए बनाना शुरू कर लेते हैं। इसके लिए मुझे चाहिए इस तरीके से लंबे वाले बैंगन। आप चाहें तो ये बैंगन आप जो गोल वाले होते हैं उनसे भी बना सकते हैं। मैं ये लंबे वाले से बना रही हूँ इस तरीके से। आपके पास छोटा साइज हो तो वो भी आप ले सकते हैं। तो इस तरीके से आपने पूरे अच्छे से ये पहले धो लेने हैं और धोकर कपड़े से इस तरह से पोंछ लेना है ताकि इनमें पानी कुछ ना रहे। अब जैसा कि मैंने ये धो लिए हैं और साफ भी कर लिए हैं। अब क्या करेंगे दोस्तों, इनको हम काट लेते हैं। बीच में से इस तरह से आप काट लें। इनकी डंडियां आप ऊपर से डंठल ना काटें क्योंकि इनका ही टेस्ट आता है अमृतसरी बैंगनों में। तो इस तरीके से आपने ये सारे बैंगन काट लेने हैं। ये बहुत ही बढ़िया रेसिपी है और 10 मिनट के अंदर अंदर आपकी ये वाली सब्जी बनकर रेडी हो जाएगी। अचानक से आपने कोई सब्जी तैयार करनी है तो इससे बेहतर कुछ नहीं। तो इस तरीके से आपने काट लेने हैं। क्योंकि ये मेरे लंबे साइज हैं इसलिए मैं इनको बीच में से ही काट रही हूँ। अगर मेरे ये छोटे साइज में होते तो इनको बीच में से मैं नहीं काटती। तो लंबे मैंने काट लिए हैं, दो दो भागों में कर लिए हैं। अब क्या करेंगे दोस्तों, इनको रखते हैं थोड़ी देर के लिए कोट करके पाँच मिनट के लिए। उसमें हम डाल लेते हैं अब एक चम्मच छोटे वाला नमक, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच गरम मसाला। इन सारी चीज़ों को इसमें डालना है बस, और ज़्यादा मसाले हम यहाँ पर नहीं डालेंगे। ये इतनी बढ़िया सब्जी बनेगी ना दोस्तों, आप उंगलियां चाटते रह जाएंगे जब आप एक बार इस तरीके से बनाकर देखेंगे। तो देखिए, इनको अल्ट पल्ट कर लीजिए अच्छे से, हाथ नहीं लगाना, बस इस तरीके से आप कर लीजिए और ये कोटिंग हो जाएगी अच्छे से। अब आपने पाँच मिनट के लिए इसको रख देना है साइड में। बस आपको तड़का लगाने के बाद पाँच मिनट लगेंगे इस सब्जी को बनाने में। तो देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं। पाँच मिनट के बाद मैं कढ़ाई में डाल रही हूँ तेल। गैस चालू कर दे, कढ़ाई में तेल डाल लें दो चम्मच के करीब। इसको गर्म होने देते हैं। जैसे ही आपका तेल गर्म होगा दोस्तों, ये जो सब्जी है अगर आप सरसों के तेल में बनाएंगे तो वाह जी वाह, बहुत ही बढ़िया लगेगी। वैसे तो आप किसी में भी बना सकते हो, किसी भी तेल में बना सकते हो, लेकिन ये अमृतसरी खास है, स्पेशल है, तो हम इसे सरसों के तेल में ही बनाएंगे। तो देखिए इस तरीके से कढ़ाई में तेल भी गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे पांच तरह के मसाले। वो कौन से हैं आप पहले ही कटोरी में ये सारी चीज़ें डालकर रख लीजिए। ये मैंने पहले ही रख ली थी डालकर। मैं अभी आपको बताती हूँ क्या क्या है ये। ये आधा छोटा चम्मच राई है, आधा छोटा चम्मच साबुत जीरा है, आधा छोटा चम्मच साबुत धनिया है, आधा छोटा चम्मच मेथी है और आधा छोटा चम्मच सौंफ है। तो ये पंच फॉर्म होते हैं, इनको आपने लेना है और ये सारे ज़रूरी मसाले हैं पाँच के पाँच। आप चाहे तो इनको अलग अलग डाल सकते हैं तेल में, या फिर आप इकट्ठे इनको एक कटोरी में इकट्ठा कर ले और सारे मसालों को इकट्ठा ही तेल में डाल लें। तो इस तरीके से मैंने लिए हैं पंच फोम मसाले। आप इन्हें गरम तेल में डाल लीजिए और इनको तड़काएं। जब दोस्तों आपके ये पांच तरह के मसाले रोस्ट हो जाएं, तब आपने इसमें डालना है आधा छोटा चम्मच हींग। आप गैस सिम ही करके रखें क्योंकि जो हमारे मसाले हैं ये अच्छे से पकने चाहिए। एक चम्मच मैं ले रही हूँ यहाँ पर डेगी मिर्च या फिर काश्मीरी लाल मिर्च भी आप ले सकते हैं। बस इनको मिक्स कर लीजिए। हो गया हमारा मसाला तड़का रेडी। ये दोस्तों हम सब्जी जो बना रहे हैं बिना प्याज लहसुन के बना रहे हैं, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आने वाला है। बिना प्याज लहसुन की सब्जी है, सिर्फ 10 मिनट में आपकी ये रेडी हो जाएगी। 5 मिनट हमने इसको कोटिंग करके रखा था और 5 मिनट आपके लग जाएंगे इसको बनाने में। बस ओनली 5 मिनट में आपकी सब्जी रेडी हो जाएगी। तो मसाले मेरे रोस्ट हो चुके हैं अच्छे से सिम गैस पर। अब इसमें डाल लेते हैं वही बैंगन जो हमने कोट करके रखे थे। बस इस तरह से इसको मिक्स कर देना है ऑयल में। और इसमें जाएगा दोस्तों एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच छोटे वाला जीरा पाउडर और एक चम्मच पीसी हुई राई का पाउडर। तो इस तरीके से ये तीनों चीजें मैंने डाल ली हैं। नमक हम नहीं डालेंगे क्योंकि नमक हमने कोटिंग में डाल रखा था। हल्दी भी हमने तभी डाली थी और मिर्च भी हमने तभी डाली थी। अगर आपको कम लगे कि मैंने कम डाला है नमक वगैरह तो यहाँ पर चेक करके आप डाल सकते हैं। इन्हें मिक्स कीजिए। एक चम्मच ही दोस्तों इसमें डालेंगे आमचूर पाउडर। अगर आपके पास आमचूर पाउडर ना हो तो आप यहाँ पर चाट मसाला भी यूज कर सकते हैं। ये है वो स्पेशल ट्रिक जिसके साथ अमृतसरी बैंगन बनते हैं। बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। इस तरीके से एक बार बनाकर जरूर देखें। बहुत ही फास्ट तरीके से ये सब्जी बनेगी, ना ज़्यादा देर लगेगी और स्वादिष्ट इतनी कि दो की जगह आप चार रोटी खाएंगे। अब इसे ढककर पका लेते हैं। बस तीन मिनट में आपके ये रेडी हो जाएंगे। गैस आपने सिम ही करके रखनी है। सिम गैस पर दोस्तों ये देखिए इतनी जल्दी ये सब्जी बनकर रेडी हो गई है। आप इन्हें पराठों के साथ खा सकते हैं, नान के साथ खा सकते हैं, रोटी के साथ खा सकते हैं या फिर चावलों में भी इनको खा सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप भी सब्जी बना लीजिए। तो ये लीजिए दोस्तों सब्जी अच्छे से पक चुकी है। एक बार आप बीच में जरूर इसको हिलाएं और दो मिनट के बाद दोबारा से पका लीजिए। कुल दस मिनट हो गए। दस मिनट में ये हमारी सब्जी बनकर रेडी हो जाएगी। बस दो मिनट और, और ये लीजिए दोस्तों हमारी सब्जी बनकर रेडी हो चुकी है। बस और इसको नहीं पकाएंगे। गैस आप बंद कर दें और इसे सर्व कर लें। गर्मा गर्म परोसें और इसको नान के साथ खाएं, रोटी के साथ खाएं या फिर चावलों में भी इसका मजा ले सकते हैं। तो कैसी लगी दोस्तों आपको हमारी रेसिपी Amritsari बैंगन, कैसे लगे आपको? अच्छे लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकन है उसे भी दबा दें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिलती रहे। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक बाय बाय।